एनिमेटेड प्लॉट आपने देखे होंगे कि कभी कभार जब आप प्लॉट बनाते हैं तो वो एनिमेशन के अंदर भी चले जाते हैं। उस एनिमेशन को जिफ के अंदर यानी कि वीडियो या जिफ जो एक एनिमेटेड ग्राफ के थ्रू एक तीन से चार सेकंड की वीडियो होती है, फ्रेम चलते हैं, वैसे सेव करना, प्लस एनिमेटेड प्लॉट यानी कि वीडियो प्लॉट कैसे बनाए जाते हैं, इस लेक्चर में हम यही देखने वाले हैं। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे हमारी जो अगली हेडिंग है दैट इज़ video plots, या मैं इसको animated plots भी कह देता हूँ। इस, इसके अंदर हम ये वाली चीज़ देखने वाले हैं। यहाँ पे मैं इसको वाई कर देता हूँ। सेम कोई भी प्लॉट लेके आप उसको एनिमेशन के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे बनाता हूँ स्कैटर प्लॉट, और इस स्कैटर प्लॉट को जैसे मैं बनाऊँगा तो ये मेरे पास Plotly के थ्रू ये सारा डेटा आ जाएगा। And of course you should know कि जब भी आपने कोई भी प्लॉट बनाना है आपके पास डेटा होना ज़रूरी है और बाकी काम होना ज़रूरी है। उसके लिए मैंने सबसे पहले इसको रन करता हूँ। ये हमारी सारी की सारी लाइब्रेरीज हैं जो हमें चाहिए python के अंदर। इससे मैं वार्निंग्स को रिमूव कर देता हूँ और यहाँ से मैं डेटा जो है हमारे पास डायमंड्स का मौजूद है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप डेटा देख सकते हैं। उस डेटा के ऊपर हम काम करने वाले हैं। डेटा को मैंने सैंपल करके स्मॉल कर लिया, यानी कि तिरपन सौ चौरानवे, पाँच हज़ार तीन सौ चौरानवे रोज़ हमने ली हैं तिरपन हज़ार नौ सौ चालीस में से सैंपल करने के बाद। जैसे हमारे पास डेटा आ गया, मैं सबसे नीचे जाता हूँ। जाने के बाद अब हमारे पास डेटा जो है वो यहाँ पे हमने दिया, एक्स एक्सिस पे कैरेट दे दिया, वाई पे हमने प्राइस दे दी एंड कलर हमने दे दिया कट। ठीक है, कैरेट प्राइस एंड हमारे पास कट। यहाँ पे इसको मैं रन करता हूँ, ये हमारे पास प्लॉट एक बन गया कैरेट प्राइस एंड कट का। लेकिन अगर आप देखें यहाँ पे एक और कॉलम अगर मैं दूँ जिसका नाम है साइज़, और साइज़ की बेस पे प्राइस कर दूँ, यू विल सी कि ये वाला प्लॉट जो है अब कुछ इस तरीके से साइज़ उसका डिफरेंट हो गया, समथिंग लाइक दिस। ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, then you can easily see that. इसको मैं थोड़ा सा जूम अप करता हूँ। अब देखें आपके पास ये प्लॉट है और साइज़ है। What if we can animate this thing? ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, इसको एनिमेट कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं इसको कलर की बजाय यहीं पे इसको मैं कह देता हूँ एनिमेशन फ्रेम, कट की बेस पे। ठीक है, animation frame is equal to cut, cut की बेस पे इसको एनिमेट करो। अब देखिएगा यहाँ पे हमारे पास जो कलर था वो मैंने रिमूव कर दिया, और अदरवाइज अगर आप चाहते हैं कि कलर हमारे पास रहे, you can also keep that. यहाँ पे आप लिखें animation frame is equal to cut, तो ये इस तरीके से बन जाएगा। जैसे आपने इस प्लॉट को बनाया, आपके सामने प्ले हेड आ गया और इस प्ले हेड पे ये पांच फ्रेम चलेंगे, एक प्रीमियम का, दूसरा वेरी गुड, तीसरा आइडियल, चौथा फेयर, पांचवा गुड। मैं इसको रन करता हूँ, it will look like this. ये चेक करें, हर एक का डिफरेंट कलर है। ठीक है, ये सही है। सो ये Plotly के अंदर आप animated plots बना सकते हैं। सो ये हमारे पास पांच डिफरेंट कलर्स के अंदर कौन सी चेंजेस आ रही हैं, हमने इसको एनिमेटेड प्लॉट के अंदर यहाँ पे बना लिया। लेकिन एनिमेटेड प्लॉट के अंदर आप एक और काम भी कर सकते हैं, वो क्या है, यहाँ पे हमारे पास कैरेट, प्राइस, कट, प्राइस, ये चार, दो ही कॉलम आ रहे हैं। अगर मैं चाहूँ तो इसको आ, हम क्या कर सकते हैं, फेसेट कॉलम भी दे सकते हैं क्लैरिटी की बेस पे। ठीक है, फेसेट कॉलम मैंने क्लैरिटी की बेस पे दिया। अब देखिएगा क्या होगा, हमारे पास ये पांच डिफरेंट छः, दो चार छः आठ, दो चार छः आठ, आठ डिफरेंट डेटा सेट्स हैं और ये सारे के सारे ऐसे मूव करेंगे फ्रेम की बेस पे, जैसे अलादीन के चिराग से नहीं वो जिन निकलता था, सेम वही चीज़। तो अगर आप चेक करें यहाँ पे डेटा मौजूद नहीं है, सो इट विल बी एम्प्टी, लेकिन अदर साइड पे हमारे पास डेटा मौजूद है। इसी को आप फेसेट कॉलम को अगर कलर की बेस पे, जो डेटा का कॉलम है कलर, उसकी बेस पे करना चाहें तो ये आपके पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा जिसमें सभी के पास डेटा है। तो हम इसको रन करते हैं and it will look like this. तो ये हमारे पास एनिमेशन इस तरीके से सेट हो जाती है। अब हम और क्या कर सकते हैं, इसी एनिमेशन के अंदर हम डिफरेंट किस्म का जो है हम डेटा भी दे सकते हैं और फेसेट कॉलम्स को और भी अच्छे तरीके से हम देख सकते हैं कि कैसे हमने उसे चेंज करना है। से फॉर एग्जांपल समबडी वांट्स के यहाँ पे फेसेट कॉलम हमने दे दिया, फेसेट रो भी दो भाई, तो हम एक पूरा मैट्रिक्स बनाते हैं। मैंने इसमें क्लैरिटी का जो है वो रो भी दे दिया, तो हमारे पास cut, clarity, colour, carat and price, ये सारी की सारी चीज़ें आ गई हैं। अब ये थोड़ा सा कंजस्टेड है, इसका साइज़ हम चेंज करेंगे जैसे पिछले लेक्चर में हमने किया था। साइज़ को हम चेंज करेंगे, इसको ट्रेसेस को, बल्कि साइज़ ऑफ फिगर ये हम चेंज करेंगे और फिगर डॉट अपडेट लेआउट के अंदर हाइट जो है हमने बारह सौ कर देनी है क्योंकि इसको थोड़ा सा हमने फैला के दिखाना है, और इसको मैं कर देता हूँ थाउजेंड। मैं रन करता हूँ, नाउ यू विल सी कि थोड़ा सा लंबूतरा प्लॉट आएगा and you can actually see कि किस किस जगह पे क्या चल रहा है। ठीक है, यहाँ पे चेक करें, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ और यहाँ पे ये प्लॉट आपको कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। इसकी हाइट थोड़ी सी मैं कम कर देता हूँ, बारह सौ की बजाय मैं इसको हज़ार कर देता हूँ और इसको भी हज़ार करता हूँ। लेट्स सी, ये प्लॉट हमारे पास कुछ इस तरीके से आ गया। अब इसको आप जब प्ले करेंगे ना तो सारे के सारे फ्रेम्स प्ले होंगे, सारे के सारे फ्रेम्स। ठीक है, इट डिपेंड्स कि आपके पास कितना जो ग्राफिक कार्ड है या आपका सिस्टम कितना सपोर्ट करता है, अदरवाइज ये अक्सर औकात रुक भी जाता है, समथिंग लाइक दिस। और इसका हल ये है इस एनिमेशन प्लॉट का कि या तो आप इसे सेव कर लें एज एच टी एम एल, तो मैं यहीं पे लिखता हूँ save as H T M L. जैसे मैं इसे सेव करूँगा तो ये मेरे पास डायमंड प्राइस कैरेट, इसको मैं बोलता हूँ एनिमेटेड, और ये एच टी एम एल के अंदर सेव हो जाएगा Plotly के तीन नंबर फोल्डर के अंदर। तो मैं इसे रन करता हूँ एंड जब ये टिक का निशान आएगा इट्स सेव। मैं वापस जाता हूँ, हमारे पास ये data visualization में तीन Plotly के अंदर ये हमारे पास डायमंड प्राइस कैरेट एनिमेटेड आ गया। इसको मैं ओपन करता हूँ तो ये मेरे पास ऑटोमेटिकली ये देखें ये एनिमेशन चल रही है क्योंकि ये एच टी एम एल फाइल है। ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो डेटा है डिफरेंट डेटा पॉइंट्स का वो इस तरीके से चल रहा है। अगर आपको ये नहीं पसंद, आप इसमें से जो फेसेट रो है इसको मैं कमेंट आउट करता हूँ। अब प्लॉट की शक्ल देखिएगा, it will be totally different. मैं यहाँ पे जाके डायमंड प्राइस कैरेट को दोबारा से एच टी एम एल को रन करता हूँ। नाउ इट्स लाइक दिस. थोड़ा सा ज़्यादा लंबा प्लॉट है तो इसको मैं और छोटा करता हूँ। यहाँ से थाउजेंड बाई थाउजेंड की बजाय इसको एट हंड्रेड एंड बाय विड्थ जो है इसकी रख लेते हैं six hundred, eight hundred by six hundred. मैं इसको रन करता हूँ and now this plot is still kind of ज़्यादा वाला चौड़ा प्लॉट, तो मैं इसको 800 बाई 1000 करता हूँ। Let's see, now it's bit nice, 800 is still more, तो मैं इसको 400 कर लेता हूँ हाइट इसकी। Now it, it looks better. अब ये देखिएगा यहाँ पे एच टी एम एल जो मैं चलाऊँगा ना, दैट इज़ दिस वन, ये पहली दफ़ा खुद चलेगी, then you do it again, तो ये आपके पास हर किस्म का डेटा आ रहा है, ठीक है। और आप देख रहे हैं क्योंकि हमने यहाँ पे कलर दिया हुआ है कट को, तो हमारे पास ये कट जो है वो गुड ही रह रहा है। लेकिन हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से लीजेंड की जो पोजीशन है वो सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अगर लिखूँ रिमूव लीजेंड टाइटल और रिमूव लीजेंड पोजीशन, तो आप क्या कर सकते हैं, अपडेट करने के बाद लीजेंड डिक्शनरी जो है वो आप डिफरेंट जगह पे भी लेके जा सकते हैं वाई और एक्स पे, और इसको रिमूव भी कर सकते हैं using, uh, different argument. Let me see, remove legends from the plot, show legend false करना है हमने, फिगर अपडेट है तो यहीं पे हम इसको भी ऐड कर सकते हैं, show, show legend is equal to false. Let's see अगर ये हमारे पास रन करता है, इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ या इसको बाद में देखेंगे कि ये इसके बगैर काम करता है कि नहीं। मेन फ्रेम में यहाँ पे नहीं काम किया, सो मैं इसको ऊपर लेके आता हूँ, show legend is equal to false. हाँ, this is not working, so I will just open up this one और इसको उठा के इस जगह पे मैं ले आता हूँ, ठीक है। सो आई विल रन दिस, तो ये हमारे पास एक प्लॉट आ गया एंड होपफुली लीजेंड अब नहीं होगा एंड लीजेंड्स आर रिमूव नाउ। अब सारे का सारा काम कलर्स की बेस पे चल रहा है, ठीक हो गया। ये एक हमारे पास प्लॉट बन गया, लेकिन ये एच टी एम एल के अंदर सेव हुआ है। I need to save this as a video file, और उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस प्लॉट को एक अच्छे तरीके से सेव करना पड़ेगा और उसके लिए कुछ लाइब्रेरीज हमें दरकार है, हम अभी उस पर काम करते हैं। सबसे पहली चीज़, मैं एक कोड यहाँ पे लिखता हूँ, उस कोड को हम यहाँ पे प्रिंट करते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ save animated plot as video file, ठीक है। इसके अंदर हम देखेंगे कि वीडियो के अंदर आप कैसे स्टोर कर सकते हैं या जिफ के अंदर। मैं यहाँ पे इस कोड को पेस्ट करता हूँ, अब आपको कोड में समझाता हूँ, फिर हम इस पे बात करते हैं। सबसे पहली चीज़, आपको ये वाला एक लाइब्रेरी चाहिए मूवी पाई की। ये क्या करती है, ये बेसिकली इमेजेस को जोड़ के आपकी मूवी बनाती है। तो मैं यहाँ पे conda activate data underscore analysis का जो हमारा कोंडा इन्वायरमेंट है इसे एक्टिवेट करता हूँ। एक्टिवेट करने के बाद यहाँ पे पिप इंस्टॉल, यहाँ से मूवी पाई को मैंने इंस्टॉल करना है अपने उसी इन्वायरमेंट के अंदर जिसके अंदर ये सब कुछ चल रहा है। तो ये हमारे पास मूवी पाई की जो, अम, लाइब्रेरी है वो इंस्टॉल हो गई है and now it's working fine. मैं यहाँ से क्या करता हूँ, अब मेरे पास क्योंकि लाइब्रेरी आ गई है, मैं रीस्टार्ट करूँगा कर्नल साहब को।
कर्नल को मैंने रीस्टार्ट किया एंड इसका एक इमेज सीक्वेंस क्लिप है, इसकी बेस पे ही हम इसको रन करते हैं। मैं ये सारी की सारी लाइब्रेरीज़ को इंपोर्ट करता हूँ यहाँ पे just to see if everything is working fine. अगर एरर आती हैं then we have to install something again. Everything is working fine, इसका मतलब है ये कोड चलेगा। मैं अब इतना मुझे समझ आ गई। फिर डायमंड का डेटा जो है वो सी बॉन से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने पूरे का पूरा डेटा डाउनलोड कर लिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले चेक करेंगे कि अगर नल वैल्यूज़ हैं। क्यों? अगर उसके अंदर नल वैल्यूज़ हैं तो हमें प्लॉटिंग से पहले ही उसको देखना पड़ेगा, वरना क्या होगा, आपकी प्लॉटिंग जो है ख़राब होगी। ठीक है, क्योंकि नल वैल्यूज़ नहीं है तो इसको हम हमें पता चल जाएगा। अगर हैं तो हमारे पास एरर आ जाएगी, अदरवाइज़ इससे कोड आगे मूव कर जाएगा। फिर यहाँ पे create a dictionary to save frames. जितने भी प्लॉट हमारे पास इस एच टी एम एल की फाइल के अंदर बन रहे हैं, यानी कि प्रीमियम पे पहला, दूसरा वेरी गुड पे, तीसरा आइडियल पे, चौथा फेयर पे, पांचवा गुड पे, समथिंग लाइक दिस, 1 2 3 4 5, ये सारे के सारे as a separate file save होंगे और फिर उसकी वीडियो बनेगी। उसके लिए हम सबसे पहले क्या कर रहे हैं, एक फ्रेम की यहाँ पे एक फोल्डर बनेगा फ्रेम्स का। आप देखेंगे यहाँ पे एक फ्रेम्स का फोल्डर आएगा। ये ऑपरेटिंग सिस्टम लाइब्रेरी के थ्रू बनता है। ये जो इंपोर्ट ओ एस है, ऑपरेटिंग सिस्टम की लाइब्रेरी है, इसके थ्रू बनेगा। ये बिल्ट इन Python की है। O S dot make directory frame directory exist okay then is true, यानी कि अगर नहीं है तो इस लाइब्रेरी को यूज़ करके फोल्डर बना दो। फोल्डर बन गया। फोल्डर बनाने के बाद extract unique values from cut, ये कट से यूनिक वैल्यूज़ लेगा। ठीक है, कट की यूनिक वैल्यूज़ कौन कौन सी हैं अगर आप गौर करें इस प्लॉट में, सो कट में प्रीमियम है, वेरी गुड है, आइडियल है, फेयर एंड गुड है, ये सारी की सारी यूनिक वैल्यूज़ यहाँ से लेगा। ठीक है, लेने के बाद फिर क्या करेगा, ये एक फॉर लूप चलाएगा, for I cut in enumerate unique cuts. इसका मतलब है कि ये प्लॉट्स बनाएगा कौन से, हर एक कट की वैल्यू पे एक स्कैटर प्लॉट बनेगा। ठीक है, फिर वो सेव हो जाएगा, यानी कि जितनी भी कट की वैल्यू है फॉर लूप के साथ वो सारे का सारा प्लॉट बनेगा। प्लॉट बनने के बाद वो ऑटोमेटिकली ये इसके अंदर सेव हो जाएगा एज फ्रेम। ठीक है, आपका जो फोल्डर बनेगा उसके अंदर ये सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद आप इसको जिफ में लेके जा सकते हैं। वो कैसे, आप सारे फ्रेम्स को ज्वाइन करेंगे और उसकी इमेज फाइल्स को फिर आप क्लिप के अंदर कन्वर्ट कर देंगे। और उसके लिए ये वाली कमांड है। आप क्या करते हैं, जितने भी फ्रेम्स हैं उनको सॉर्ट करते हैं। सॉर्ट करने के बाद जो पहला फ्रेम था वो ऊपर आएगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा। फिर इससे आप उसको सेव कर लेते हैं सीक्वेंस को क्लिप के थ्रू, एनिमेटेड जिफ में भी एंड एनिमेटेड एम पी फोर के अंदर भी। यही नहीं, आप उसको एच डी फाइल के अंदर भी सेव कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे का सारा कोड मैंने आपको दिखाया। अब इसको रन करते हैं, अगर एरर आई तो उसको देखेंगे। मैंने इसे रन किया, रन करते साथ ही आप देख रहे हैं यहाँ पे फ्रेम्स का फोल्डर बना। फ्रेम के फोल्डर के अंदर आपकी इमेजेस अब सेव होंगी। सो इट्स वर्किंग. आपके पास थोड़ा सा टाइम लेगा ये, क्योंकि स्टार्ट है, डेटा को लोड कर रहे हैं, डेटा बहुत बड़ा है। जैसे ही आपके पास वो फोल्डर आया, ये देखें फ़ौरन से उसने बिल्ड की GIF file image dot image I O से, और बाद में आपके पास वीडियो इज़ रेडी एनिमेटेड में, जिफ भी रेडी और बाकी भी। ये है फ्रेम्स का फोल्डर, ये 0 1 2 3 4 5, ये एक प्लॉट हो गया। देखिएगा ये आपका दूसरा प्लॉट है, ये आपका तीसरा प्लॉट है, ये चौथा प्लॉट है, ये पांचवा प्लॉट है, ठीक है। सो हमने जो प्लॉट्स बनाए हैं वो कैसे हैं अभी आपको मैं दिखाता हूँ। ये आपकी जिफ फाइल है, ये देखें यहाँ पे ऊपर आपके पास कट आ रहा है और कलर आपने कलर को दिया है, कट को नहीं कलर दिया। तो इस दफ़ा आपका सिनेरियो थोड़ा सा डिफरेंट है, हर फ्रेम इस तरीके से चल रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ एनिमेटेड प्लॉट की फाइल। ये आपकी एम पी फोर, आप इसको चलाएंगे तो आपका प्लॉट ऐसे दो सेकंड के अंदर चलेगा, ठीक है, समथिंग लाइक दिस। और ये मल्टीपल प्लॉट्स को इकट्ठा करके बनाया है। ये एच डी फाइल है, इसको आप चलाएंगे तो आपका प्लॉट सेम दो सेकंड के अंदर चलेगा and then you can save. तो ये आपके पास वीडियो के अंदर सेव हो गया। अब आप अगर गौर से देखें तो फ्रेम्स के अंदर, यहाँ पे फ्रेम्स के अंदर आपके पास एक दो तीन चार पाँच फ्रेम्स हैं। आप यही समझ लें कि इन सारी की सारी इमेजेस को आपने वीडियो में कन्वर्ट किया है। सो दीज आर फ्रेम्स, इनको सभी को पहले ये वाली चलाई, फिर उससे अगली, फिर उससे अगली, फिर उससे अगली। तो आपने बेसिकली इसको कुछ टाइम दे के फिर आगे चलाया। और वो टाइम कहाँ पे है, दैट टाइम इज़ हियर. ये फ्रेम्स पर सेकेंड जो है, अगर आप क्लिप के अंदर फ्रेम्स पर सेकंड सेट कर दें, जैसे ये वीडियो की फाइल है, मुझे दो फ्रेम्स पर सेकंड चाहिए, फ्रेम्स पर सेकंड यानी कि दो फ्रेम्स पर सेकंड, तो मेरे पास टोटल हैं पाँच फ्रेम, तो ये तकरीबन दो मिनट, दो सेकंड के अंदर चलेंगे। अगर मैं यहाँ पे एक फ्रेम पर सेकंड करता हूँ और यहाँ पे एच डी का भी एक फ्रेम पर सेकंड करता हूँ, नाउ यू विल सी, मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ, अब आप देखिएगा क्या होता है, ज़रा गौर कीजिएगा। ये मेरे पास टाइम अब ज़्यादा लेगा, मेरे पास मूवीज़ बन गई, बाकी सब कुछ बन गया। अब देखिएगा मैं मूवी को चलाता हूँ, ये प्लॉट है मेरे पास तीन मेरे पास सेकंड के अंदर चल रहा है, ठीक है। अब तीन सेकंड के अंदर चल रहा है, पहले दो के अंदर चल रहा था, क्योंकि अब टाइम जो है वो ज़्यादा लग रहा है हर फ्रेम को आने के लिए, ठीक है। सो एक तो फ्रेम अपना फ्रेम पर सेकंड देखता है और सेकेंडली आपके पास ये कोडेक्स यूज़ होता है एक्स टू सिक्स फोर, जिसके थ्रू आपके पास अल्ट्रा फास्ट बिट रेट के साथ हाईएस्ट क्वालिटी की वीडियो बन जाती है। अच्छा, मैं नहीं चाहता कि ये वीडियोस यहाँ पे बने, एनिमेटेड प्लॉट जिफ वाला भी यहाँ पे बने और मेरी जो बाकी सारे फाइल्स हैं उनको ये ख़राब करें, तो मैं इनको यहाँ से रिमूव करता हूँ। अब यहाँ पे मैं पाथ वो देता हूँ, यहाँ पे फ्रेम्स है ना, सो मैं ज़ीरो थ्री अंडर स्कोर Plotly के अंदर इन्हें सेव करता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ zero three underscore Plotly slash animated, तो ये जितने भी एनिमेटेड हैं ये वहीं पे जाएंगे। सो ये मैंने तीन फाइलें सेव की हैं, मैं इसको दोबारा से रन करूँगा and you will see those being appeared here. तो यहाँ पे वो मेरे पास प्लॉट्स जो हैं वो ऑटोमेटिकली बन के आ जाएंगे, यानी कि video plots भी और जिफ का प्लॉट भी। यहाँ पे आप देख सकते हैं जिफ भी आ गया मेरे पास, ये जो जिफ है, ठीक है, इसको मैं अगर ओपन करूँ, मेरे पास कोई ऐसा टूल होना ज़रूरी है जिसके अंदर ये रन करेगा।
अदरवाइज़ अगर जिफ आप स्टैटिक के अंदर रन करेंगे it will not work. So इस वजह से मैंने यहाँ पे क्या किया है, एच डी प्लॉट भी बनाया, एनिमेटेड प्लॉट भी बनाया। मैं इसको ओपन करता हूँ, लेट्स सी अगर ये विंडोज़ के इस प्लेयर के अंदर ओपन होता है, it will be like this, ठीक है। सो अक्सर औक़ात आप देखते हैं जो animated plots होते हैं those are made like this, and usually आपके एक्स एक्सिस पे टाइम होता है, तो टाइम सीरीज़ के डेटा के ऊपर ये बहुत ही कमाल के बनते हैं। And then you can save this code, और इस कोड के थ्रू आप animated plots जो हैं वो बना सकते हैं। ये कोड मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, and you can also see on my GitHub repo, जिसके ऊपर python ka chilla 2024 आपके सामने होगा। एंड aammar tufail, अ, जो है वो मेरी गिटहब रेपोजिटरी का नाम है। अगर आप यहाँ पे जाएँ गिटहब पे, गिटहब पे जाने के बाद ये मेरी प्रोफाइल है। अगर आप सॉरी योर प्रोफाइल पे, मेरी प्रोफाइल पे जाएंगे, रेपोजिटरीज, ये python ka chilla है। यहाँ पे आपको कोड्स मिलेंगे सारे के सारे। अ, ये data visualization का कोड है और इस कोर्स के सारे के सारे कोड्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। ठीक हो गया, यहाँ तक क्लियर हो गया। animated plots बहुत ही कमाल बनते हैं और इससे आप मल्टीपल किस्म की रील्स भी बना सकते हैं, वीडियोस भी बना सकते हैं और आप डेटा को एक्सप्लेन करके अपलोड कर सकते हैं यूट्यूब चैनल पे। Believe me, people will love that. See you in the next one. Like share subscribe ज़रूर कर दें।